एक कहानी जो सबको सुननी चाहिए। विलियम शेक्सपियर ने एक ड्रामा लिखा था किंग लियर। तो राजा किंग लियर जो थे वो इंग्लैंड के राजा थे इस कहानी के हिसाब से, और उनकी तीन बेटियाँ थीं। जब वो थोड़े बूढ़े हुए तो उनको विचार आया कि अब अवकाश लेने का समय है, तो क्यों ना अपनी संपत्ति का विभाजन कर दिया जाए, राज्य का विभाजन कर दिया जाए। तो उन्होंने एक गजब का निर्णय लिया। उन्होंने अपनी बेटियों को बुलाया और सबसे पूछा बारी बारी से कि आप में से कौन मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करता है। तो जो बड़ी दो बेटियाँ थीं उन्होंने बड़े लंबा चौड़ा बड़ा चढ़ा के बोला कि पिता मैं आपसे इतना प्यार करती हूँ, फलाना ढिमकाना जो भी था उन्होंने बहुत कुछ बढ़ा चढ़ा के बोला। तो सबसे छोटी बेटी की जब बारी आई तो सेम क्वेश्चन उससे पूछा गया। तो जो छोटी बेटी थी उसने जवाब दिया कि हे पिता, मैं आपसे उतना प्यार करती हूँ जितना एक बेटी को करना चाहिए। बहुत ही खूबसूरत बात उसने कही। तो उससे वो किंग लियर जो था वो बहुत भड़क गया, उसको वो नाराज़ हुआ। तो उसकी जो शादी थी वो उसने एक राजकुमार से की, लेकिन उसको संपत्ति में कुछ भी नहीं दिया। उसको खाली हाथ, वो पंजाबी में कहते हैं ना कि खाली हाथ तोड़ दिया। तो कहने का भाव ये है कि सच बोलना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि सबका अधिकार क्षेत्र एक सीमित होता है। पिता का अधिकार क्षेत्र सीमित है, माता का अधिकार क्षेत्र सीमित है, सास का अधिकार क्षेत्र सीमित है, बहू बहू का अधिकार क्षेत्र सीमित है, बहन का भी, भाई का भी, सबका। कोई भी एक व्यक्ति दो या तीन रोल नहीं कर सकता ज़िंदगी में। पिता एक दोस्त हो सकता है, लेकिन फिर भी वो पिता होता है। भाई एक दोस्त हो सकता है, लेकिन उससे बढ़कर वो एक भाई होता है। सबकी एक लिमिटेशन है। और लोगों के घरों में क्लेश इस बात से है कि सब एक दूसरे के अधिकार का हनन कर रहे होते हैं। तो इन चीज़ चीज़ से बचना चाहिए।